नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश 22 फरवरी बुधवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने ओल्ड पेंशन स्कीम को लेकर पीएम मोदी और केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन को घेरा। सीएम अशोक गहलोत ने कहा, हमने इस बार ओपीएस दिया है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ओपीएस का विरोध कर रही हैं। संसद में भी पीएम विरोध कर चुके हैं। हम जैसे राज्यों को ओपीएस लागू करने पर भला बुरा कहा गया। सरकार रिपीट करोगे तो स्कीम्स और मजबूत होंगी, ओपीएस को खत्म नहीं करने देंगे। गहलोत जयपुर जिले में किशनगढ़ रेनवाल के रघुनंदपुरा में मूर्ति अनावरण समारोह में बोल रहे थे। गहलोत ने कहा, हमारी कल्याणकारी योजनाएं हैं, सामाजिक सुरक्षा के लिए हैं। ये विश्व गुरु बनने की बात करते हैं। विश्व गुरु तो तब बनोगे जब सामाजिक सुरक्षा के लिए काम करेंगे। अब आप आसानी से बिना किसी परेशानी के यूपीआई से सिंगापुर से पैसे मंगवा भी सकते हैं और भेज भी सकते हैं। मंगलवार को भारत और सिंगापुर के बीच क्रॉस बॉर्डर पेमेंट कनेक्टिविटी की शुरुआत हुई है। इसके लिए यूपीआई को सिंगापुर के पेनाउ से जोड़ा गया है। जीपे, फोनपे, पेटीएम जैसे यूपीआई ऐप्स के जरिए सिंगापुर पैसा भेज सकेंगे। वहीं पेनाउ के जरिए सिंगापुर से भारत पैसा भेजा जा सकेगा। प्रधानमंत्री मोदी और सिंगापुर के प्रधानमंत्री ली हसीन लुंग ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से इसकी शुरुआत की। पुलिस महानिदेशक उमेश मिश्रा ने कहा है कि आपराधिक घटनाओं की प्रभावी रोकथाम के लिए पुलिस द्वारा भी संगठित होकर गंभीर सामूहिक प्रयासों की आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि हार्डकोर क्रिमिनल्स के बारे में सभी आवश्यक सूचनाओं को पड़ोसी राज्यों के पुलिस अधिकारियों के साथ साझा कर संगठित अपराधों पर अंकुश लगाया जा सकता है। मिश्रा मंगलवार को पुलिस मुख्यालय में पांच राज्यों के अतिरिक्त महानिदेशक स्तर के अधिकारियों की बैठक की अध्यक्षता कर रहे थे। संगठित अपराध के संबंध में आयोजित इस बैठक में हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, गुजरात और राजस्थान के पुलिस अधिकारियों ने भाग लिया। महानिदेशक ने गैंगस्टर और हार्डकोर क्रिमिनल के विरुद्ध कड़ा रुख अपनाते हुए गैंगस्टर की गिरफ्तारी के लिए पड़ोसी राज्यों में परस्पर समन्वय की आवश्यकता प्रतिपादित की। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए एक अच्छी और होली से पहले रंगीन होने वाली खबर है। ये खबर केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनर्स के चेहरे पर मुस्कान देगी। सातवें वेतन आयोग के बाद सरकार जल्द ही आठवें वेतन आयोग का गठन की तैयारी करने जा रही है। आठवां वेतन आयोग लागू किया जाता है तो केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी में बड़ा उछाल आएगा। माना जा रहा है कि अगले साल केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी में चौवालीस फीसदी से भी ज्यादा का इजाफा हो सकता है। इसके साथ ही फिटमेंट फैक्टर के अलावा किसी अन्य फॉर्मूले पर सैलरी की समीक्षा की जाए। वहीं इस वेतन आयोग में पुराने आयोग की तुलना में काफी बदलाव देखने को मिल सकते हैं। ये कोरोना के बाद केंद्रीय कर्मचारियों की साल 2023 की होली और दिवाली एक साथ मनेगी।
आर्म्स एक्ट की धारा पुलिस के लिए परेशानी तो बदमाशों को फायदा पहुंचा रही है। आयुध अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ हथियार तस्करी के बढ़ते मामलों और फायरिंग की घटनाओं में शामिल बदमाशों का मददगार साबित हो रहा है। दरअसल इस कानून की धारा उनतालीस के तहत जिला कलेक्टर से अभियोजन की स्वीकृति लेना अनिवार्य है। इस साल दो सौ सत्तानवे मामले लंबित है। एडीजी क्राइम ने गृह विभाग को आर्म्स एक्ट में संशोधन का प्रस्ताव भी भेजा है। पूर्व डीजी कपिल गर्ग ने कहा कि हथियारों के बढ़ते मामलों को देखते हुए ब्रिटिश काल के कानून में संशोधन की बहुत जरूरत है। डकैती, हत्या, आतंकी घटनाओं सहित अन्य गंभीर मामलों में पुलिस अफसर अभियोजन की स्वीकृति देते हैं, इसलिए आर्म्स एक्ट में भी पुलिस अफसर को अभियोजन की स्वीकृति देने का प्रावधान होना चाहिए। खाटू श्याम जी का फाल्गुनी लक्खी मेला आज 22 फरवरी से शुरू होगा और 4 मार्च तक चलेगा। मेले में करीब 40 लाख श्रद्धालुओं के आने की उम्मीद है। मेले में श्याम बाबा के दर्शन इस बार करीब 30 फीट दूर से भी आसानी से हो सकेंगे। श्याम बाबा के दरबार तक पहुंचने के रास्ते भी नए और चौड़े मिलेंगे, जिसमें श्रद्धालुओं को करीब 12 किलोमीटर पैदल चलना होगा। मंदिर तक पहुंचने का रूट चार्ट भी तैयार किया गया है। मेले में दर्शनों के लिए श्रद्धालुओं के पास करीब 15 सेकंड तक का समय रहेगा। खाटू श्याम आने वाले श्रद्धालुओं को रिंगस रोड पर नगरपालिका के सामने गुणगान नगर के रास्ते से मुख्य प्रवेश मार्ग से प्रवेश दिया जाएगा। अजमेर के डिग्गी चौक झूला मोहल्ला स्थित पीके गारमेंट्स पर मंगलवार को कॉपीराइट एक्ट की कार्रवाई को अंजाम दिया गया। एडिशनल एसपी सुशील कुमार बिश्नोई के निर्देश पर कोतवाली थाना पुलिस ने दुकान पर दबिश देकर ब्रांडेड कंपनियों के नकली गारमेंट्स को जब्त किया है। कार्रवाई के दौरान कंपनी के प्रतिनिधि भी मौके पर मौजूद रहे। पुलिस ने करीब 20 से 25 लाख रुपए का माल जब्त कर कोतवाली थाना पुलिस मामले की जांच में जुटी है। पश्चिमी राजस्थान में दिन ब दिन मिलावटखोरों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, लेकिन स्वास्थ्य विभाग सिर्फ खाना पूर्ति करता नजर आता है। जैसे त्योहार आते हैं उस समय स्वास्थ्य विभाग सक्रिय होता है। इस बार भी होली त्योहार आने से पहले स्वास्थ्य विभाग एक बार फिर से सक्रिय होता नजर आ रहा है। सीएमएचओ का कहना है कि दो अलग अलग टीमें बनाकर मिठाइयों और खाद्य पदार्थों के सैंपल ले रहे हैं। जांच के बाद मिलावटखोरों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। दरअसल 8 मार्च को होली है, इसको लेकर मिठाइयों की दुकानदार मावा बड़ी तादाद में अन्य जिलों से मंगवाते हैं। अन्य जिलों से आने वाला मावे में कई बार मिलावटी या नकली भी होता है। सीएमएचओ चंद्रशेखर गजराज के मुताबिक फेस्टिवल पर मिठाइयों की बिक्री ज़्यादा होने के साथ मिलावट बहुत ज़्यादा होती है। राजस्थान शिक्षा विभागीय परीक्षाएं पंजीयक की तरफ से आठवीं बोर्ड परीक्षा का टाइम टेबल जारी कर दिया गया है। ये परीक्षा 21 मार्च से शुरू होगी और 11 अप्रैल को समाप्त होगी। टाइम टेबल सामान्य विद्यार्थियों तथा मूक बधिर विद्यार्थियों के लिए अलग अलग है। मूक बधिर छात्रों की परीक्षा 21 मार्च से शुरू होगी और 8 अप्रैल को समाप्त होगी। सामान्य विद्यार्थियों का टाइम टेबल अलग से जारी किया गया है।
पूर्व केंद्रीय मंत्री व कांग्रेस नेता जितेंद्र सिंह की बेटी मानविका की शादी आज 22 फरवरी को पाली के पूर्व राज परिवार के कुंवर अभिजीत सिंह से होगी। एक दिन पहले मंगलवार को बारात अलवर आ चुकी है। शहर के फूलबाग पैलेस में कलश बंधवाई रस्म हुई। देश विदेश से 500 से अधिक मेहमान अलवर पहुंचेंगे। मंगलवार सुबह से ही मेहमान आने शुरू हो गए। वहीं कांग्रेस व बीजेपी के कई बड़े नेता भी शादी में पहुंचेंगे। चर्चा है कि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, राजस्थान मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, पूर्व सीएम vasundhararaje सहित कई राज्यों के नेता और कुछ अधिकारी शादी में शामिल होंगे। उदयपुर में रिश्वत के मामले में पकड़े गए निलंबित आरपीएस जितेंद्र आंचलिया की मंगलवार को कोर्ट में पेशी हुई। आंचलिया का वॉइस सैंपल लिया गया, साथ ही उनकी जमानत याचिका पर भी सुनवाई हुई, लेकिन इसका फैसला फिलहाल शाम चार बजे तक जारी नहीं किया गया। बीते सोमवार को हुई पेशी में आंचलिया ने वॉइस सैंपल देने से मना कर दिया था। ऐसे में मंगलवार को वापस उन्हें वॉइस सैंपल देने के लिए कहा गया। आपको बता दें कि बीते सोमवार को आंचलिया सहित चार आरोपियों को भारी जाब्ते के साथ कोर्ट में पेश किया गया, जहां से उन्हें चौदह दिनों के लिए जेल भेज दिया गया। रणथंभौर पार्क भ्रमण के दौरान होने वाली अनियमितताओं के खिलाफ अब वन विभाग की ओर से सख्त रुख अपना लिया गया है। वन विभाग की ओर से पार्क भ्रमण के दौरान अनियमितता करते पाए जाने पर अब संबंधित वाहन चालक, गाइड आदि के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की तैयारी कर ली गई है। इस संबंध में मंगलवार को रणथंभौर बाघ परियोजना के उपवन संरक्षक पर्यटन की ओर से आदेश जारी किए गए हैं। आदेशों में सभी नेचर गाइड, ईडीसी गाइड, वाहन चालकों को पार्क भ्रमण के दौरान नियमों की पालना सुनिश्चित करने के संबंध में निर्देश जारी किए गए हैं। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इस बार बजट में घोषणाओं का पिटारा खोला है, मगर विपक्ष का आरोप है कि चुनावी साल है, ऐसे में इन घोषणाओं का पूरा होना नामुमकिन है। मगर गहलोत सरकार ने इन घोषणाओं को अमली जामा पहनाने की तैयारी शुरू कर दी है। ऐसी ही बड़ी घोषणा है नगरीय निकायों में सफाई कर्मचारियों की भर्ती की। गहलोत ने बजट में तीस हजार सफाई कर्मचारियों की भर्ती की घोषणा की थी। अब स्वायत्त शासन विभाग ने प्रदेश की नगरीय निकायों से सफाई कर्मचारियों के स्वीकृत, कार्यरत, रिक्त पदों की जानकारी मांगनी शुरू कर दी है। माना जा रहा है कि सरकार चुनाव से पहले भर्ती प्रक्रिया को पूरा करना चाहती है ताकि इस विशेष वर्ग के वोटों को अपनी ओर खींचा जा सके। जैसलमेर नगर परिषद की बहुप्रतीक्षित आवासीय योजना गोवर्धन दास कल्ला कॉलोनी के लिए भूखंडों के आवंटन की लॉटरी कल तेईस फरवरी को निकाली जाएगी। इसके लिए उस दिन सुबह ग्यारह बजे नगर परिषद कार्यालय में कंप्यूटराइज्ड प्रणाली से विभिन्न श्रेणियों वाले भूखंडों का आवंटन सॉफ्टवेयर से किया जाएगा तथा उपस्थित आवेदकों व अन्य लोगों की सुविधा के लिए बड़ी टीवी स्क्रीन लगाई जाएगी। इस संबंध में नगर परिषद सभापति हरिवल्लभ कल्ला और आयुक्त लजपाल सिंह सोढ़ा तथा अन्य अधिकारियों के बीच सोमवार को जरूरी विचार विमर्श हुआ।
सवाई माधोपुर नगर परिषद आयुक्त होतीलाल मीणा ने मंगलवार को नगर परिषद परिसर के नजदीक संचालित महिला आश्रय स्थल और इंदिरा रसोई का औचक निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान मौजूद कर्मचारियों से आयुक्त ने व्यवस्था की जानकारी ली। इस दौरान दोनों स्थल पर कई तरह की अनियमितताएं देखने को मिली, जिस पर आयुक्त ने सख्त लहजे में नाराजगी जाहिर करते हुए कर्मचारियों को लताड़ लगाई। जिम्मेदार फर्म को कारण बताओ नोटिस जारी करते हुए तीन दिन के अंदर स्पष्टीकरण मांगा। आयुक्त ने बताया कि निरीक्षण के दौरान महिला आश्रय स्थल में पंद्रह बेड की जगह सात बेड ही पाए गए। वहीं आश्रय स्थल में एंट्री के लिए कंप्यूटर भी बंद मिला। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।